Hello and a very good morning to all of you. आप सभी का स्वागत है। आज जो है हम प्रादेशिक परिदृश्य को पढ़ने वाले हैं। आप सभी जानते हैं कि ये अगस्त 2021 के अंतर्राष्ट्रीय क्रोनोलॉजी की पूरी सीरीज़ चल रही है, जिसमें हमने तीन वीडियोस के अंदर राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय, स्पेस डिफेंस टेक्नोलॉजी और आर्थिक परिदृश्य को अच्छे से पढ़ लिया है। जो भी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स थे उनको मैंने जो है वहाँ पर एनालाइज किया है, तो उनको आप देख लीजिएगा। उन सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिलेंगे, टेलीग्राम चैनल पे भी मिलेंगे और हमारा जो चैनल है यूट्यूब चैनल, वहाँ पर तो आपको मिलेंगे ही। तो आज का जो वीडियो है वो स्टेट न्यूज़ के ऊपर है, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सभी लोगों को इसका इंतज़ार रहता है कि स्टेट न्यूज़ में क्या-क्या इंपॉर्टेंट खबरें हैं जो हमको पढ़नी है। तो आज इसको पढ़ेंगे। आज का टारगेट यही है कि इस पूरे इस, इस वीडियो के अंदर जो है राजस्थान का जो प्रादेशिक परिदृश्य है उसको पढ़ा जाए। आगे बढ़ने से पहले कुछ इन्फॉर्मेशन मैं आपको देती हूँ। इन्फॉर्मेशन यही है कि आप जो है कभी भी क्रोनोलॉजी की एक और क्रोनोलॉजी तैयार ना करें, मतलब कि नोट्स पे नोट्स तैयार करने की कोई आवश्यकता नहीं है। आप ये जो मैगजीन्स है इनका कलेक्शन रखिए पूरे एक साल की मैगजीन्स का, और उसको जो है बाहर लिख लीजिए कि भाई मैंने इसमें तीन डंडे बना लीजिएगा, एक, दो और तीन। जैसे अपन टेली मार्क बनाते थे ना, वन, टू और थ्री। तो पहली बार में आपने पढ़ लिया तो इस पर टिक कर दीजिए, दूसरी बार आपने इसको पढ़ा तो इस पर टिक कर लीजिए, और तीसरी बार जब आपका एग्ज़ाम से पहले आप उसका रिवाइज़ कर रहे हैं तो तीसरा टिक इस पर लगाइए, ठीक है। जैसे कि मैं प्रादेशिक परिदृश्य या इससे पहले वाला जो मैंने वीडियो बनाया है वो फोर्टी मिनट्स का है लगभग, तो फोर्टी मिनट में मैंने आपको space and defence technology plus आपका जो इकोनॉमिक वाला जो परिदृश्य है वो मैंने आपको पढ़ाया, आर्थिक परिदृश्य। उसको पढ़ाने में मुझे चालीस मिनट लगे। अब आप जब उसको पढ़ेंगे तो एक बार तो आपको चालीस मिनट लगेंगे, लेकिन सेकंड टाइम में आपको बीस मिनट नहीं से ज़्यादा नहीं लगना चाहिए, और थर्ड टाइम जब आप उसका रिवीजन करें तो आपको फाइव मिनट से ज़्यादा का टाइम नहीं लगना चाहिए। तो ये इस तरीके से अगर आप टारगेट बनाएंगे तो आप बहुत जल्दी जो है मैगजीन्स को रिवाइज़ कर पाएंगे, ठीक है। और कुछ चीज़ें जब जो चीज़ याद हो जाती है उसको बार बार लिखने का कोई अर्थ नहीं रहता है, तो इसलिए जब नोट्स बनाएं, अगर आपकी इच्छा होती है कि लिख के मुझे याद करना है तो उस चीज़ का ध्यान रखें कि जो चीज़ें याद होने वाली है उनको बार बार रिपीट आप ना करें, ठीक है। क्योंकि फिर आपको क्या सब्जेक्ट भी पढ़ने होते हैं, अगर आप करंट अफेयर्स के चक्कर में ही सारा समय गंवा देंगे तो आप जो है अपना सब्जेक्ट वाला जो पोर्शन है उस पर ध्यान नहीं देंगे। और यही मेरा वीडियो बनाने का उद्देश्य भी है कि हम जो है करंट अफेयर्स के पीछे करंट अफेयर्स को करंट अफेयर्स के लिए ही पढ़ने लग जाते हैं कि करंट है करंट है तो करंट के नाम पे सब पढ़ लो, तो फिर सब पढ़ लेंगे तो फिर और सब कब पढ़ेंगे, तो ये भी तो चीज़ है। तो उसको भी थोड़ा माइंड में रखिए कि जो जो इंपॉर्टेंट चीज़ें होती है उन्हीं को अंडरलाइन करिए, उनको ती, तीन बार आप रिवाइज़ करिए, तीन से चार बार आप रिवाइज़ करिए, आपका काम हो जाएगा। अपनी मेमोरी पे भरोसा रखिए, आपको याद दिला देंगी, ठीक है। <laughs> तो ये मेरा कहना है। तो आज हम स्टार्ट करते हैं प्रादेशिक परिदृश्य से। पहला जो हमारा न्यूज़ आर्टिकल है वो है मिशन निर्यातक बनो योजना का शुभारंभ। तो देखिए ये निर्यातक क्या होता है। निर्यातक का मतलब होता है एक्सपोर्ट, ठीक है, जो अपने सामान को विदेशों के अंदर या दूसरी जगहों पर जो है विदेशों के अंदर जो है उसको एक्सपोर्ट कर सके, वो निर्यातक होता है। तो राजस्थान में जो निर्यातक हैं, एक्सपोर्टर्स हैं, उनकी कमी होगी तभी तो ऐसी योजना लेके आए हैं, ऐसा मिशन लेकर के आए हैं कि निर्यातकों को और बढ़ाना है। तो देखिए सीधी सी चीज़ एक ये है कि राजस्थान में जो एक्सपोर्ट है उसका भी इन्होंने टारगेट किया है कि जो है सिक्सटी थाउजेंड करोड़, साठ हज़ार करोड़ जो है वो हम जो है साठ हज़ार करोड़ का जो है एक्सपोर्ट का इनका टारगेट है इस साल के लिए, ठीक है। तो उसके लिए एक्सपोर्ट करेंगे कैसे, एक्सपोर्टर भी तो चाहिए उसके लिए। और एक्सपोर्टर्स के पास में जैसे कि प्रोडक्शन तो है जिन लोगों के पास कि उत्पादक, उत्पादन तो बहुत ज़्यादा कर रहे हैं, लेकिन उनको नॉलेज नहीं है कि एक्सपोर्ट किस प्रकार से किया जाए। तो उनको जागरूक करने के लिए, अवेयर करने के लिए और जो टेक्निकल चीज़ें होती है निर्यात करने के लिए, वो सब समझाने के लिए जो है इस मिशन को अपनाया गया है, ठीक है। और इसमें एक जो है एक इंडेक्स भी बनाया जाएगा, एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स, एक इंडेक्स बनाया जाता है, एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स। उस इंडेक्स के तहत अगर हम बात करें तो राजस्थान जो हमारा है, जो हमारा राजस्थान जो राज्य है, वो लैंड लॉक्ड जो भी राज्य हैं, लैंड लॉक्ड का मतलब क्या है, जो समुद्र से या पानी से जुड़ा हुआ नहीं है उसको लैंड लॉक्ड बोलते हैं। तो लैंड लॉक्ड जो राज्य हैं उनमें निर्यातकों की श्रेणी में जो है फर्स्ट स्थान पर आता है और अगर ओवरऑल भारत में अगर बात करें तो फोर्थ स्थान के ऊपर ये आता है। तो यानी कि हमारे पास जो है फैसिलिटी है और सॉरी संभावनाएं हैं, तो फैसिलिटी अगर और दी जाए जो भी हमारे जो यहाँ पर प्रोड्यूसर्स हैं तो वो अच्छे निर्यातक जो है वो बन सकते हैं और स्टेट की जो हमारी जीडीपी है उसके अंदर कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। तो अब देखिए आगे क्या कहता है कि ये जो हमारे उद्योग मंत्री थे परसादी लाल मीणा और उद्योग सचिव जो है, इनका नाम याद रखने की जरूरत नहीं है, उन्होंने सीतापुरा के अंदर जो Jaipur exhibition and convention centre है वहाँ पर इस मिशन की जो है वो शुरुआत की है। अब इससे क्या होगा कि जो निर्यातक होंगे उनको सीधे निर्यात प्रक्रिया से जो है, जो उत्पादक होंगे उनको सीधे निर्यात प्रक्रिया जो प्रोसेस होता है एक्सपोर्ट करने का, उससे सीधे ही जोड़ा जाएगा। इसके और महत्वपूर्ण बिंदु क्या है, इस मिशन के तहत बाईस हज़ार निर्यातक बनाने का लक्ष्य रखा गया है कि जो ये प्रोड्यूसर्स हैं, उत्पादक करता है, उनमें से बाईस हज़ार लोगों को निर्यातक बनाने का लक्ष्य है। इससे राज्य से, राज्य से होने वाली, होने वाले निर्यात में पच्चीस प्रतिशत की वृद्धि हो पाएगी, ठीक है। फिर है कि ये जो उत्पादक होते हैं, जो प्रोड्यूसर्स होते हैं, उनको जिला स्तर पर और संभाग स्तर पर, ठीक है, सूचनाएं दी जाएगी कि आपको भाई किस तरीके से काम करना है। जैसे मेरी फैक्ट्री है तो मुझे कोई बता दे कि आपको इस प्रकार से एक्सपोर्ट करना है, हम आपकी ऐसे सहायता करेंगे, तो ऑफकोर्स मैं उस कार्य को करने के लिए आगे बढ़ूंगी। वरना अगर मुझे पता ही नहीं है कि मेरे को सऊदी अरेबिया से कैसे व्यापार करना है तो मैं कैसे कर पाऊँगी, ठीक है। तो लैक ऑफ नॉलेज जो है उसका, उसको फिल करने के लिए ये मिशन चलाया गया है जिसका नाम है निर्यातक बनो मिशन, ठीक है। अब इसके अंदर कौन निर्यातक जो है वो बन सकता है, तो सभी उत्पादक निर्यातक नहीं बन सकते हैं, कौन बन सकता है वो देखते हैं। तो देखिए निर्यातक बनो मिशन के तहत स्वामित्व साझेदारी कंपनी अधिनियम के अंतर्गत आने वाली फर्म एमएसएमई जो किसी भी प्रकार के उत्पाद के निर्माता एवं खुदरा व्यापारी और राजस्थान में कार्य करने वाले स्वयं सहायता समूह स्टार्टअप से जुड़े विभिन्न व्यक्ति जो है निर्यातक बन सकते हैं। तो ये इनकी कैटेगरी होगी निर्यातकों की। और इसके अलावा इसके अंदर का, काफ़ी सारे जो विभाग हैं वो इसके अंदर जुड़े हुए हैं। कौन कौन से विभाग हैं देखिए, जैसे यहाँ पर देखिए डाक विभाग भी इसमें जुड़ा हुआ है, ठीक है, आयात निर्यात बैंक, एक्सपोर्ट इंपोर्ट बैंक इसमें जुड़ा हुआ है, सभी निर्यात संवर्धन संवर्धन परिषदें इसमें जुड़ी हुई है, निर्यात ऋण गारंटी निगम निदेशक और राजस्थान राज्य कृषि विपणन बोर्ड, ये सारी चीज़ें जो है इसके अंदर ये विभाग भी कार्यरत हैं। एक बार नाम पढ़ लीजिएगा ताकि आपको अगर स्टेटमेंट में कोई क्वेश्चन पूछा जाए तो आप उसको गलत ना करें, ठीक है।
फिर है, ये मैंने आपको जो डेटा है वो बता ही दिया था लैंड लॉक्ड वाला। नेक्स्ट आर्टिकल पे हम चलते हैं। अब देखिए, ये जो है प्रत्येक वर्ग के लिए न्यूनतम मजदूरी जो है उसको अभी निर्धारित किया और उसको बढ़ाया गया है राज्य के अंदर। तो जो मजदूरी दर बढ़ाई गई है उसको हम देख लेते हैं एक बार। जो अकुशल श्रमिक हैं, जो कि नॉन स्किल्ड लेबर होता है, उनको 225 के स्थान पर उसमें सत्ताईस रुपये बढ़ा करके दो सौ बावन रुपये कर दिए गए हैं, यानी कि जो है पैंसठ सौ बावन रुपये जो है उनको महीने के मिलेंगे। तो अब महीने के ध्यान रखिए या फिर ऐसे ध्यान रखिए, ये याद रहेंगे तो महीने का वैसे ही कैलकुलेट हो जाएगा। तो ये थोड़ा सा ध्यान में रखना है हमको। जो सेमी स्किल्ड हैं यानी अर्ध कुशल श्रमिक हैं, उनको दो सौ सैंतीस के स्थान पर दो सौ चौंसठ रुपये मिलेंगे, यानी कि इससे थोड़े ज़्यादा। फिर है कुशल श्रमिक जो कि स्किल्ड लेबर हैं, उनको 249 के स्थान पर 276 रुपीज़ दिए जाएंगे। और जो हाईली स्किल्ड लेबर हैं यानी उच्च कुशल श्रमिक हैं, उनको दो सौ उनतीस यानी करीबन तीन सौ रुपये से तीन सौ छब्बीस रुपये जो है उनकी मजदूरी को बढ़ाया गया है। तो ये जो है जुलाई 2021 से जो है लागू हो जाएंगी, ठीक है। फिर है नेक्स्ट आर्टिकल। तो नेक्स्ट आर्टिकल है कार्मिक कल्याण कोष के गठन को जो है अभी स्वीकृति मिली है। जो हमारी स्टेट गवर्नमेंट है उन्होंने, कार्मिक का मतलब क्या होता है, एम्प्लॉयज़, तो एम्प्लॉय के कल्याण के लिए एम्प्लॉय वेलफेयर फंड, ठीक है, एम्प्लॉय वेलफेयर फंड को जो है इन्होंने मंजूरी दी है। ये फंड जो है तीन हज़ार करोड़ रुपए का बनाया जाएगा। अब इस फंड से क्या होगा, सिंपल सी बात है, एम्प्लॉयज़ मतलब जो अभी भी सर्विस में है या फिर जो रिटायर हो चुके हैं, तो उनका कल्याण करना है। उनका कल्याण कैसे करेंगे, उनको ईजी ईजिली लोन अवेलेबल करवा के, जैसे कि पर्सनल लोन आसानी से ले सकें, महिलाएं ऋण ले सकें, और जो कोई व्यक्ति है जिनको हाउस घर बनाने के लिए लोन लेना है तो वो ले सकें। जैसे कि यहाँ दे रखा है, देखिए कई सारी योजनाएं, जैसे राजस्थान सरकार स्वास्थ्य योजना में अंशदान, आवास ऋण योजना, उच्च अध्ययन हेतु ऋण योजना, व्यक्तिगत और वाहन ऋण योजना, ये सारी जो चीज़ें हैं इनके वित्त की व्यवस्था की जाएगी। किनके लिए, जो एम्प्लॉयज़ होंगे उनके लिए। और कोष का जो संचालन है वो राज्य बीमा और प्रावधिकीय निधि विभाग के द्वारा जो है वो किया जाएगा। तो इसके अंदर यही काम की चीज़ थी। नेक्स्ट हम देखते हैं, नेक्स्ट जो हमारा आर्टिकल है वो है जनजाति भागीदारी योजना, जिसको मुख्यमंत्री ने अभी स्वीकृति दी है। जनजाति हम जानते ही हैं कि जो शेड्यूल्ड ट्राइब्स होते हैं उनके लिए कुछ योजना है। तो उनके लिए क्या योजना हो सकती है कि भाई उनके लिए रोज़गार कैसे डेवलप करें, उनके लिए जो है क्या कहते हैं इंफ्रास्ट्रक्चर कैसे डेवलप करें, उनको मेन स्ट्रीम में कैसे लेके आएँ, उनको अपने जो अधिकारों के प्रति जागरूक कैसे करें। ये एक बेसिक सी चीज़ होती है जो जनजातियों के लिए किसी भी योजना का हिस्सा होती है। उनका समावेशी विकास किस प्रकार से किया जाए, ठीक है, उनके लिए सामुदायिक भवन कैसे बनाए जाएँ, ठीक है, उनके जो सामुदायिक उनकी संपत्तियां हैं उनकी मरम्मत, और ये सारी जो चीज़ें होती हैं, ये कौशल प्रशिक्षण, डेयरी उद्योग में उनको कैसे लाया जाए, ये सब उन उस योजना का भाग है। तो देखिए जनजातीय की बात हो रही है तो हमें ये पता होना चाहिए कि जनजातीय दिवस कब मनाया जाता है। तो जो है विश्व यानी वर्ल्ड का जो जनजातीय दिवस है यानी कि आदिवासी दिवस है वो मनाया जाता है नौ अगस्त को, ठीक है, ये हमको याद रखना है, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। फिर है इनके कल्याण के लिए जो कार्य किए जा रहे हैं उसमें कई सारी चीज़ें हैं, अब देखिए कि सरकार क्या क्या करेगी और कहाँ कहाँ से फंड लेकर के आएगी। तो ये जो योजना में किए जाने वाले जो कार्य हैं, जो गतिविधियाँ हैं, उसका कम से कम थर्टी परसेंट जो है वो भीख में मांग के लाना है, यानी कि जो है, जो स्वयंसेवी संस्थाएँ हैं, जो दानदाता लोग हैं, जो दान देते हैं, उनसे उठा करके लेके आना है इस फंड के अंदर और बाकी का हिस्सा जो है सरकार देगी। उसके अलावा आप देखिए इसके अंदर जो अलॉटमेंट होगा पैसे का, ठीक है जिसमें अब मैं कुछ कहूँगी नहीं, लेकिन जो अलॉटमेंट होगा उसमें दस लाख तक का अलॉटमेंट जो है कलेक्टर साहब कर देंगे। दस से पच्चीस लाख का तो जो होगा, दस से ऊपर का यानी कि पच्चीस लाख तक का, उसकी स्वीकृति जो है आयुक्त जनजात जो है स्वीकृति आयुक्त जनजातीय क्षेत्रीय विकास के द्वारा की जाएगी, आयुक्त के द्वारा। और जो पच्चीस लाख से ऊपर की जो अधिक स्वीकृति है वो जनजातीय क्षेत्रीय विकास विभाग के स्तर से जो है वो की जाएगी, ठीक है। इसमें निजी भूमि पर योजना के तहत निर्माण की अनुमति नहीं होगी। और अगर आप किसी जनजातीय क्षेत्र से भूमि अधिग्रहण करते हो, उसका लैंड लेते हो, तो आपको प्रॉपर उसको मुआवजा देना पड़ेगा। जातिगत या धार्मिक स्तर पर जो है इसी प्रकार की कोई अनुमति नहीं दी जाएगी, कोई ऐसा निर्माण नहीं किया जाएगा इसके तहत। मतलब क्या करना है और क्या नहीं करना, वो सारी चीज़ें भी इसमें दे रखी है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं इसमें, हाँ, सृजित होने वाली परिसंपत्तियों संपत्तियाँ जो होगी, यानी जो भी एसेट्स बनाए जाएंगे, जो भी डेवलपमेंट किया जाएगा, उनका जो स्वामित्व है यानी कि जो ओनरशिप है वो राज्य सरकार की होगी उसमें, ठीक है। ऐसा नहीं कि उसी उसी जनजाति के नाम कर दिया आपने, ऐसा नहीं है। तो ये किसके अंडर में आएगी? स्टेट गवर्नमेंट के अंडर में आएगी। इसका जो क्रियान्वयन है, इम्प्लीमेंटेशन है, वो कौन करेगा? तो राजकीय विभाग या राज्य सरकार के जो उपक्रम है, निगम बोर्ड जो आदि जो हैं, उनके द्वारा इसका कराया जाएगा। तो कोई स्पेसिफिक नहीं है, तो इसलिए याद करने की कोई खास आवश्यकता है नहीं, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं, नेक्स्ट आर्टिकल है मुख्यमंत्री सामूहिक विवाह एवं अनुदान योजना। तो अब इसके अंदर क्या है, तो देखिए सामूहिक विवाह क्यों होते हैं, ताकि जो है शादियों में होने वाला जो एक्स्ट्रा एक्सपेंडिचर है उसको बचाया जा सके। तो उसके लिए अभी नई योजना जो है शुरू की गई है। तो 2018 के नियम ही इसके ऊपर भी लागू होंगे और इसको जारी किया है महिला एवं बाल विकास विभाग के द्वारा, मतलब ये इसका क्रियान्वयन करता है। अब इसमें होगा क्या कि जैसे ही जो विवाह होता है उसमें सामूहिक विवाह के अंदर जो एक मुश्त जो दस हज़ार रुपये की राशि है वो वधू के खाते में आएगी। इससे मतलब कहने का मतलब ये है कि जो सामूहिक विवाह होते हैं उनको बढ़ावा देने के लिए कार्य किया जाता है, ठीक है। तो उसमें दस हज़ार का जो स्थानांतरण है वो वधू के खाते में और तीन हज़ार रुपये जो संस्था करवा रही है उसको दिया जाएगा। उसके अलावा जब साठ दिन के भीतर इनका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा इनकी शादी का, तो इनको जो उस दस्तावेज के साथ में पाँच हज़ार की राशि फिर से जो है वधू के खाते में, यानी कि जो लड़की है उसके खाते में जाएंगे। और उसके अलावा जो योजना के तहत प्रकरण में आने वाली जो भी समस्याएं हैं उनका त्वरित निस्तारण के लिए जो है जिले में जिला कलेक्टर स्तर पर जो है निस्तारण हेतु प्रावधान भी किया गया है, ठीक है। तो ये इसके जो है कुछ प्रमुख प्रावधान थे और इसको जो है ऑनलाइन कर दिया गया है, यानी जिसको भी रजिस्ट्रेशन कराना है वो ऑनलाइन करा सकता है।
सो नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो है स्वायत्त शासन विभाग, जिसको ऑटोनोमस एडमिनिस्ट्रेटिव डिपार्टमेंट कहा जाता है, उसमें पर्यावरण प्रबंधन कोष, जिसको हम बोलते हैं इन्वायरमेंट मैनेजमेंट सेल, ये जो है अलग से इसके अंदर बनाया जाएगा। और इसको बनाने का उद्देश्य क्या है कि जितने भी हमारे जो रूल्स हैं, जैसे कि solid waste management rule, plastic waste management rules, ये सारे रूल्स जो हैं इनमें से कुछ एक आपको आर एस मेंस के सिलेबस में भी पढ़ने हैं, आपको उनके प्रावधान पढ़ने हैं अच्छे से, क्योंकि वो एग्जाम में आ सकता है, आपके सिलेबस में दिया हुआ है। तो स्वायत्त शासन विभाग में पर्यावरण प्रबंधन कोष जो है उसके गठन को मंजूरी दी गई है। और ये जो है नगरीय विकास, आवासन और स्वायत्त शासन मंत्री शांति धारीवाल ने जो मुख्यमंत्री बजट घोषणा है उसके अंतर्गत जो है इसको किया है, उसके क्रियान्वयन के लिए ही किया गया है। ठीक है, तो अब क्योंकि नाम से ही सिद्ध है कि इन्वायरमेंट मैनेजमेंट सेल कर क्या सकता है, तो ये जो है देखिए जैसे कि बायोमेडिकल वेस्ट है, प्लास्टिक वेस्ट है, ये जितने भी नियम कानून हैं, एनजीटी के जो नियम हैं समय समय पर जो पर्यावरण के संबंध में दिए जाते हैं, उन सबको लागू करना जो है इसका कार्य रहेगा। नेक्स्ट जो योजना है उसको देखते हैं, मुख्यमंत्री किसान मित्र योजना का शुभारंभ। ये इंपॉर्टेंट योजना है क्योंकि अब किसान से संबंधित है, लेकिन किस किसान की कौन सी समस्या से संबंधित है उसको हमको देखना है यहाँ पे। तो देखिए इसका पूरा नाम तो है मुख्यमंत्री किसान ऊर्जा मित्र योजना, लेकिन यहाँ पर लिखा है जैसे एग्जाम में आ सकता है कि मुख्यमंत्री किसान मित्र योजना जो है इसका संबंध किसानों की किन समस्याओं से है या किसानों को इसके तहत क्या क्या लाभ जो है वो दिए जाएंगे, ऐसा करके क्वेश्चन आ सकता है, या फिर मेंस में आपसे क्वेश्चन इसके ऊपर पूछा जा सकता है। तो आप जो है इसके बारे में ये इतना ध्यान रखिएगा कि किसानों को जो इलेक्ट्रिसिटी वो यूज़ करते हैं उसके ऊपर सब्सिडी दी जाएगी। जैसे कि जो किसान है उसके अंदर एक हज़ार रुपये का जो है जो है इसके तहत उनके बैंक खातों के अंदर एक हज़ार रुपये की राशि या फिर अधिकतम बारह हज़ार रुपये की जो राशि है प्रतिवर्ष, ठीक है, वो उनको बिजली उपभोक्ताओं को जो है वो दी जाएगी, ठीक है, किसानों को। तो राजस्थान के जो मुख्यमंत्री के द्वारा किसानों को आर्थिक संबल प्रदान करने के लिए मुख्यमंत्री किसान मित्र ऊर्जा योजना जो है उसका शुभारंभ सत्रह जुलाई से किया गया है। और इसमें जो है चौदह सौ पचास करोड़ रुपए का अतिरिक्त व्यय सरकार के द्वारा होगा, मिनिमम एक हज़ार और मैक्सिमम बारह हज़ार प्रति वर्ष। भाई एक हज़ार एक महीने का देंगे तो बारह का तो बारह हज़ार हो गया। इसमें समस्त सामान्य श्रेणी ग्रामीण कृषि उपभोक्ता, मीटर्ड फ्लैट रेट कृषि उपभोक्ता इस अतिरिक्त अनुदान के लिए पात्र होंगे और ये अनुदान सीधे जो है बैंक खाते में जो है वो दिया जाएगा। इस योजना का लाभ जो है 2021 से बिजली के बिलों पर जो है वो लागू होगा। ठीक है, नेक्स्ट आर्टिकल पे चलते हैं और ये तो इसमें हाँ इतना तो बता दिया मैंने। नेक्स्ट जो योजना है उसको भी ध्यान से पढ़िएगा कि देखिए ये है इंदिरा प्रियदर्शनी पुरस्कार योजना। अब जो है इसके अंदर जो पात्र जो छात्राएं होंगी यानी कि जो लड़कियां होंगी उनको जो व्यावसायिक शिक्षा से जुड़ी हैं उनको भी इसमें पात्र माना गया है। ठीक है, तो इसमें किया क्या जाता है कि शिक्षा विभाग के द्वारा टेंथ और ट्वेल्थ क्लास की जो लड़कियां हैं उनके लिए ये इंदिरा प्रियदर्शनी पुरस्कार योजना जो है इसको संचालित किया जा रहा था। और इसका लाभ जो है अब व्यावसायिक शिक्षा की जो छात्राएँ हैं उनको भी देने का निर्णय जो है वो लिया गया है। अब देखिए इसके अंदर कौन कौन सी लड़कियाँ शामिल है, तो देखिए जो अनुसूचित जाति, जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, अल्पसंख्यक, अति पिछड़ा, दिव्यांग, बीपीएल और सामान्य सहित आठ संवर्गों में व्यावसायिक शिक्षा में दसवीं और बारहवीं कक्षा में राज्य स्तर पर प्रथम स्थान प्राप्त करने वाली सोलह छात्राओं को इंदिरा प्रियदर्शनी योजना के अंतर्गत पुरस्कार जो है वो दिया जाता है, किया जाएगा। ठीक है, तो इसके अंदर और क्या है कि इसमें विशेष चीज़ ये है कि इंदिरा प्रियदर्शनी योजना के अंतर्गत प्रत्येक संवर्ग, संवर्ग यानी कि होता है आ, क्या बोलते हैं, जैसे कोई आर्ट्स का है, साइंस का है या जो भी उसका है, इसके अंदर राजस्थान बोर्ड से कक्षा दस में प्रथम आने वाली बालिकाओं को पिचहत्तर हज़ार रुपये और बारहवीं कक्षा में प्रत्येक संवर्ग में प्रत्येक फील्ड के अंदर प्रथम आने वाली बालिकाओं को एक लाख रुपए और एक स्कूटी का जो है पुरस्कार इसके अंदर दिया जाता है। तो कितनी अच्छी योजना है, है ना। फिर है नेक्स्ट, स्मार्ट सिटी मिशन में राजस्थान देश में जो है वो प्रथम स्थान पे आया है। तो ये जो स्मार्ट सिटी मिशन है हमारे केंद्र सरकार का, उसके अंदर जो है अभी इसकी जो रैंकिंग है वो जारी की गई थी। उस रैंकिंग के अंदर जो है राजस्थान को इसके अंदर प्रथम स्थान मिला है। और राजस्थान के जो शहर इसके अंदर मेनली जो चार शहर है वो इसके अंदर जो है रैंकिंग के अंदर फर्स्ट आए हैं। जैसे कि देखिए उदयपुर को पाँचवा स्थान मिला है, कोटा को दसवां और अजमेर को बाईसवां और जयपुर को जो है अट्ठाईसवां स्थान। वाह, देखिए जयपुर ट्वेंटी एट्थ पोजीशन के ऊपर है। ठीक है, तो इसके तहत जो है और क्या-क्या किया गया है राजस्थान में इस योजना के तहत, तो स्मार्ट सिटी मिशन के तहत यहाँ पर जो है साफ सफाई में, तो देखिए यहाँ पर चिकित्सा और खेलकूद सुविधाओं का विस्तार किया गया, जलापूर्ति की गई और ठोस अपशिष्ट प्रबंधन जिसको कहते हैं सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट किया गया, नागरिक शिक्षा, जन आवश्यकताओं के कार्य और शहरी आधारभूत सुविधाओं के सुदृढ़ीकरण के लिए जो है कार्य इस स्मार्ट सिटी मिशन के तहत किए गए। इसीलिए राजस्थान इसमें फर्स्ट पोजीशन पे आया और राजस्थान के चार शहर जो है इसमें इंक्लूड किए गए हैं। फिर नेक्स्ट आर्टिकल है, सो नेक्स्ट आर्टिकल है राज्य स्तरीय परिवार कल्याण प्रोत्साहन पुरस्कार वितरण समारोह। तो ये जो पुरस्कार वितरण है इसका जो है इसका कार्य जो है हमारे स्वास्थ्य मंत्री के द्वारा किया गया है। इसमें मिशन परिवार विकास वाले जो चौदह जिले हैं उनको पुरस्कार दिया गया है। उसमें फर्स्ट जो पुरस्कार था वो ग्यारह लाख रुपए का था जो बांसवाड़ा जिले को मिला है। सेकंड पुरस्कार आठ लाख रुपए का करौली जिले को और तृतीय पुरस्कार पाली जिले को। तो बांसवाड़ा, करौली और पाली जिले को ये पुरस्कार मिला है। नॉन एमपीवी यानी कि नॉन जो ये मिशन परिवार विकास वाले हैं जो उनमें जो है उन्नीस जिलों की श्रेणी के अंदर जो फर्स्ट अवार्ड है वही ग्यारह, आठ और पाँच लाख वाला, तो फर्स्ट झालावाड़, फिर अजमेर और फिर हनुमानगढ़ को इसमें जो है वो मिला है। और उसके बाद में जो है एमपीवी जिलों की जो श्रेणी है उसमें जो पंचायत समितियां हैं, जो हमने ऊपर ये जिले पढ़े हैं उसमें जो पंचायत समितियां हैं उनमें किसको अवार्ड मिला है, तो यहाँ देखते हैं। तो जो पाली जिले के अंदर देसूरी नामक जगह है उसको पाँच लाख वाला अवार्ड मिला है पंचायत समिति को, और चार लाख जो सेकंड अवार्ड है वो राजसमंद जिले में राजसमंद जो है उस जगह को जो कि राजसमंद में ही पड़ता है उसको मिला है पंचायत समिति को।
और तीसरा जो है वो मावली नामक जो जगह है, जो कि उदयपुर ज़िले के अंदर है, उस पंचायत समिति को मिला है। थोड़ा थोड़ा आइडिया जो है इसका ध्यान रखिएगा, हो सकता है कोई क्वेश्चन इसके अंदर से आ जाए उठ के। और नॉन एमपीवी जो ज़िले हैं, जो हमने अभी ऊपर पढ़े, ये नॉन एमपीवी इसके अंदर जो है किस पंचायत समिति को अवार्ड मिला है ये देख लेते हैं। सॉरी, ग्राम पंचायत को मिला है। तो फर्स्ट जो है वो है बरनाला, जो कि सवाई माधोपुर में है, फिर है जलदा, ये बांसवाड़ा में है, और फिर है खाकरमाला, जो कि राजसमंद में है, ठीक है। फिर नॉन एमपीवी जो ज़िले हैं यानी ग्राम पंचायत है, उनके अंदर देखते हैं तो गोयला जो कि अजमेर में है, ठीकरिया और जयपुर में, और बगड़ में ये है अलवर में, तो इनको ये अवार्ड जो है वो दिए गए हैं। फिर नेक्स्ट है इको टूरिज्म पॉलिसी 2021। तो वन और पर्यावरण विभाग की ओर से प्रभावी की जा रही राज्य में नई इको टूरिज्म जो पॉलिसी है उसको स्टेट वाइल्ड लाइफ बोर्ड की बैठक में मुख्यमंत्री के द्वारा जो है वो लॉन्च किया गया है। तो ये इंपॉर्टेंट है, इको टूरिज्म पॉलिसी हमारी नई आई है। इस नीति को राजस्थान, अब इसके जो प्रमुख तथ्य हैं उनको पढ़ लेते हैं, क्या इंपॉर्टेंट बातें हमारे इको टूरिज्म पॉलिसी के अंदर कही गई है। इस नीति को राजस्थान राज्य पर्यटन नीति से समन्वय रखते हुए अगले 10 वर्षों के लिए जो है वो तैयार किया गया है, यानी कि 2021 में है तो 2031 तक के लिए प्रभावी है। इस नीति में trekking, bird watching, hiking, boating, overnight camping, safari, cycling सहित पर्यावरण और पारिस्थितिकी संरक्षण के अनुकूल सभी प्रकार की गतिविधियों को जो है वो शामिल किया गया है। इस नीति के अनुसार वन्य और वन्य जीव और जो संरक्षित क्षेत्र है यानी कंजर्व्ड एरियाज हैं, उनके साथ साथ जो अन्य स्थानों पर भी इको टूरिज्म के कार्य स्थानीय समुदाय की भागीदारी से जो है वो किए जाएंगे। इको टूरिज्म बेसिकली क्या है कि आप इन्वायरमेंट में जो टूरिज्म अलाउ किया जाता है, क्योंकि कई लोगों को जैसे हाइकिंग पसंद होती है, कई लोगों को जो है माउंटेन क्लाइंबिंग पसंद होती है, तो वहाँ पर अब जैसे मान लीजिए आप कोई जंगल में जाकर अकेला तो हाइकिंग करेगा नहीं, कई लोगों के साथ जाएगा, फिर उसको जंगल के बारे में जानकारी भी होनी चाहिए। तो ऐसी चीज़ों को डेवलप करने के लिए तो वहाँ के स्थानीय जो लोग होंगे उससे सरकार जो है कोलैबोरेशन कर लेगी और फिर इस इको टूरिज्म को जो है वो बढ़ावा देगी। तो बहुत ही बेसिक बेसिक पॉइंट्स जो है वो इसके अंदर दिए गए हैं, जो आप जो है इसमें देख लेंगे। तो इतना ध्यान रखना है कि इको टूरिज्म पॉलिसी जो है वो कब की है, तो अभी 2021 के अंदर ही इसको जो है वो लॉन्च किया गया है। फिर है प्रदेश में राजस्थान सरकार स्वास्थ्य योजना जो है उसको लागू किया गया है। तो हमारे जो चीफ मिनिस्टर हैं उन्होंने सेंटर गवर्नमेंट हेल्थ स्कीम की तर्ज पर राजस्थान के अंदर राजस्थान गवर्नमेंट हेल्थ स्कीम जो है RGHS को जो है इसका जो प्रथम चरण है वो 1 जुलाई 2021 से लागू करने की जो है वो मंजूरी दी है। इसका उद्देश्य क्या होगा, तो इसका उद्देश्य इस राज्य में इस योजना को लागू करने का उद्देश्य जो है विधायकों, पूर्व विधायकों सहित राज्य सरकार, निकायों, बोर्ड और निगमों के जो कार्मिक जो एम्प्लॉयज़ रहे हैं और पेंशनर्स रहे हैं उनको उपचार की बेहतर सुविधा उपलब्ध कराना इसका उद्देश्य है। ठीक है, तो अगर आपसे पूछ ले कि ये योजना किन लोगों के लिए है, तो सिटीजन्स के लिए है, ऑल ओवर सिटीजन्स के लिए है, तो नहीं, ये किसके लिए है, जो रा, राज्य सरकार के जो कर्मचारी हैं, उसके अलावा जो विधेयक जो विधायक हैं उनके और उनके परिवार के लिए ये योजना है। ठीक है, उनके परिवार नहीं, सॉरी, विधायकों और पूर्व जो विधायक हैं उनके लिए जो ये योजना है। इसमें क्या क्या जो है इनको सहूलियतें दी जाएगी? तो इसमें तेरह लाख अभ्यर्थी परिवारों को इंडोर, आउटडोर और जांचों की कैशलेस सुविधा सभी राजकीय चिकित्सालयों, अनुमोदित निजी चिकित्सालयों, ठीक है, प्राइवेट हॉस्पिटल्स, कुछ जो प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं वहाँ पे, और सभी गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में इनको जो है कैशलेस यहाँ की सुविधा दी जाएगी। और एक जनवरी 2004 के पूर्व नियुक्त कार्मिकों और पेंशनरों को असीमित मात्रा में आउटडोर सुविधा जो है वो इसके अंदर मिलेगी। फिर नेक्स्ट जो है, और इसमें जो एक जनवरी 2004 के बाद में जो कर्मचारी नियुक्त हुए हैं उनको विकल्प दिए जाएंगे, जैसे कि कैशलेस ओपीडी सुविधा पाँच लाख तक की और क्रिटिकल बीमारियों के लिए पाँच लाख का अतिरिक्त चिकित्सा सुविधा और बीस हज़ार तक की वार्षिक सीमा जो है सीमा की आउटडोर चिकित्सा सुविधा जो है इन लोगों को दी जाएगी। अभी जो वर्तमान में तीन लाख तक की बीमा धन की सीमा में केवल आईपीडी जो है इसकी सुविधा उपलब्ध है और उन्हें जो है आरजीएचएम में भी यह सुविधा पूर्व की भांति निःशुल्क प्राप्त करने का विकल्प जो है वो मिलेगा। यानी कि अभी जो है तीन लाख तक का ही जो है बीमा धन मिलता है, लेकिन उसके बाद में ये सारी जो चीज़ें हैं वो भी एड ऑन इसके अंदर हो जाएगी। तो अब इसमें जो है मुख्यमंत्री ने लगभग तेरह लाख परिवारों को कैशलेस चिकित्सा सुविधा उपलब्ध कराने हेतु प्रत्येक लाभार्थी परिवार को छः हज़ार एक सौ वार्षिक अंशदान की दर से कुल वित्तीय भार सेवन नाइन्टी थ्री करोड़ रुपए का वार्षिक भुगतान करने की मंजूरी दी। यानी कि ये जो ऊपर वाली जो योजना है इसमें जो जितनी भी फंडिंग होगी उसमें से इतने करोड़ रुपए राज्य सरकार के द्वारा ही दिए जाएंगे। और मुख्यमंत्री ने परियोजना निर्देशक आरजीएचएस राज्य बीमा और प्रावधायिकी निधि विभाग वित्त भवन जयपुर के नाम से नवीन कार्यालय के गठन को भी जो है इसमें स्वीकृति दी है। ये नवीन कार्यालय भी इस कार्य के लिए बनेगा। तो जितने भी एम्प्लॉयज़ हैं, विधेयक विधायक लोग जो हैं, उन लोगों के लिए तो अच्छा ही कार्य कर दिया है। फिर नेक्स्ट आर्टिकल है, तो देखिए बजट के अंदर जो है एक घोषणा की गई थी, उसी को आगे बढ़ाते हुए जो वृद्धाश्रम होते हैं उनके संचालन के के लिए जो है राज्य सरकार कुछ ना कुछ अनुदान देगी कि जो ओल्ड एज होम्स होते हैं उनकी जो है बेटर परफॉर्मेंस हो सके, वहाँ के लोगों का भी ध्यान रख सके, तभी तो सरकार जो है वेलफेयर सर गवर्नमेंट कहलाती है, ठीक है। तो उसमें ये कहा गया है कि जो वृद्धाश्रम है उनके संचालन के लिए सरकार ने एमओयू किया है, जो उस संस्था को चलाते हैं, जैसे कि अभी यहाँ पर एक संस्था का नाम है जिसका नाम है अपना घर, तो इस संस्था के साथ में ही एमओयू कर लिया है। और ये जो संस्था है यहाँ पर एक तो जयपुर के जामडोली में और अजमेर के पुष्कर में जो है वृद्धाश्रमों का जो है वो संचालन करती है। तो अब जो सरकार है वो प्रति व्यक्ति सत्रह सौ पचास रुपये जो है संस्था को देगी। तो टोटल जो है डेढ़ लाख रुपए प्रति वर्ष का जो है सरकार के ऊपर खर्च आएगा इसको लेकर के, और वो जो है वृद्धों के जो है सहायता के लिए जो है ये कार्य करेगी, ठीक है। तो ये थोड़ा सा ध्यान में रखना है। फिर नेक्स्ट है, राजस्थान विधानसभा में विभिन्न समितियों का जो है वो गठन किया गया है।
तो ये जो विभिन्न समितियाँ होती है तो देखिए इसमें विधानसभा की चार तो वित्तीय और पंद्रह अन्य समितियाँ हैं, उनका गठन किया है, जो सभापति हैं जिनका नाम है सीपी जोशी जी, उन्होंने इसका जो है, क्योंकि स्पीकर जो होता है वही इनके जो अध्यक्ष होते हैं उनका चयन करता है। तो विभिन्न समितियाँ जब आप पार्लियामेंट पढ़ेंगे किसमें, लक्ष्मीकांत में, जब संसद पढ़ते हैं तब संसदीय समितियाँ आती है, उसी प्रकार की समितियाँ जब आप स्टेट लेजिस्लेचर पढ़ते हैं तो वहाँ पर भी आती है। अब मेरी एक इच्छा है कि मैं पॉलिटी लक्ष्मीकांत वाली जो किताब है, जैसे हम इसका पीडीएफ बना बना करके और जो पढ़ते हैं उसी प्रकार से लक्ष्मीकांत का पीडीएफ जो है उसको भी मैं एज it is जो है आपको बताऊं कि उसमें जो चैप्टर्स हैं, ताकि एक बार में कॉन्क्रीट चीज़ आपको जो है वहाँ पर मिल जाए। क्योंकि पॉलिटी में पता ही क्या होता है, जैसे आप किसी भी एग्ज़ाम के लिए पॉलिटी पढ़ रहे हैं, ठीक है, तो आप क्या करेंगे, या तो यूट्यूब से देखते हैं या फिर जो छोटे छोटे गुटके आते हैं उन किताबों के उनसे पढ़ते हैं। तो उसमें क्या होता है, या फिर गाइड बुक से पढ़ते हैं, तो उसमें पूरी चीज़ जो है एक जगह कॉन्क्रीट रूप में नहीं दी हुई होती, ठीक है। और उसमें लेवल भी जो होता है, जैसे एक एग्ज़ाम का लेवल अलग बना देते हैं, दूसरे एग्ज़ाम का लेवल के हिसाब से अलग किताब छापते हैं। तो पॉलिटी एक ऐसी चीज़ है जो हर किसी को पता होनी चाहिए। राष्ट्रपति, चीफ मिनिस्टर, गवर्नर, इन सब के बारे में पॉलिटिकल पार्टीज़ क्या होती हैं, नेशनल पार्टी क्या है, स्टेट पार्टी क्या है, कैसे ये बनती हैं और कैसे स्क्रैप होती हैं, इलेक्शन कमीशन के पास क्या क्या पावर है, ये सबको पता होना चाहिए। तो अगर उसमें आप थोड़ा सा ज़्यादा भी पढ़ लेंगे तो आपको नुकसान नहीं होगा। और अगर आप एक बार उसका बर्ड आई व्यू ले लेंगे, यानी कि हर चीज़ आपको एक बार पता रहे, नॉलेज में रहेगी, तो आप जो है अंदाज से भी अगर टिक लगाएंगे तो आपका आंसर गलत नहीं होगा। तो मेरी इच्छा है कि मैं आपको जो है पॉलिटी जो है उसको पढ़ाऊँ, लेकिन वही बात है कि समय कम है, काम ज़्यादा है और चीज़ें कंप्लीट हो नहीं पाती है, इसलिए मैं सोचती हूँ लेकिन वो हो नहीं पाता है। लेकिन मैं कोशिश करूँगी कि आगे जो है एक बार पॉलिटी जो है उसको भी कवर करें, उसके अच्छे खासे वीडियोज़ बनाएँ। और मेरी ये गारंटी है, वहाँ मैं पूरी तरीके से गारंटी लेती हूँ, अगर आपने उसको जो मैंने पढ़ाया, अगर वो लक्ष्मीकांत की वो चीज़ें अगर मैं जो आगे भविष्य में पढ़ाने वाली हूँ उसको अगर आप पढ़ लेंगे तो आपका एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा पॉलिटी में, दैट्स माई गारंटी. चाहे आप किसी भी एग्ज़ाम को दीजिए, आप आरएस से लगा करके यूपीएससी लगाइए या आपने जो स्टेट लेवल के एग्ज़ाम से कोई से भी एग्ज़ाम दीजिए, प्री प्लस मेंस, एक क्वेश्चन भी आपका आउट ऑफ जो है आपकी जद से बाहर नहीं जाएगा, ये गारंटी है। तो मैं उसको जल्दी शुरू करूँगी क्योंकि इतना बड़ा आश्वासन दिया है तो आप कहेंगे कि पढ़ाओ भी सही, तो उसको जो है पढ़ाएंगे, समय आने दीजिए, अभी जो है फ़िलहाल इस पर चलते हैं। तो जो समितियाँ हैं उनके अध्यक्ष देखते हैं, तो समिति जो है वो है जनलेखा समिति, उसके जो अध्यक्ष बनाया है उसको गुलाबचंद कटारिया जी को बनाया है। प्राकलन समिति जिसको एस्टिमेट कमेटी कहते हैं, उसमें भी दो कमेटियां होती है, क और ख, यानी ए और बी, उसमें राजेंद्र पारिक और दयाराम जो परमार हैं उनको बनाया है। राजकीय उपक्रम समिति हेमाराम चौधरी को इनका जो है अध्यक्ष बनाया है। इस कर, इस प्रकार से जितनी भी समितियाँ हैं उनको आप एक बार रीड आउट कर लीजिएगा। और अगर आपके किसी मॉक टेस्ट में इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं कि इस समिति का अध्यक्ष किसको बनाया गया है, तो आप इनको भी याद कर लीजिएगा, अन्यथा आरएस में तो ऐसा क्वेश्चन आता नहीं है। और अगर किसी एग्जाम में आपके आता हो तो आप इन इस लिस्ट को जो है अच्छे से रीड आउट कर लीजिएगा। अब मैं आगे बढ़ रही हूँ इसमें। सालगांव बांध परियोजना को जो है प्रशासनिक मंजूरी मिल गई है। तो ये बांध कहाँ पर है पहले तो ये देखें। तो देखिए इसमें एक ही चीज़ इंपॉर्टेंट है, इस योजना को 1977 में मंजूरी जो है योजना को बनाया गया था, लेकिन अब जाकर इसको मंजूरी मिली है। और ये जो आबू पर्वत पर रहने वाले, सिरोही में आबू पर्वत के साइड में जो लोग हैं, उनकी पेयजल समस्याओं को, ड्रिंकिंग वाटर की जो प्रॉब्लम्स है उसको हैंडल करने में जो है ये सालगांव बांध परियोजना कारगर सिद्ध हो सकती है। तो इसलिए इसको अभी मंजूरी मिली है। ये क्वेश्चन आ सकता है कि ये परियोजना कहाँ पर जो है पेयजल उपलब्ध करवाएगी, तो आपको पता होना चाहिए आबू पर्वत जो है वहाँ की पेयजल समस्याओं के लिए इस योजना को जो है मंजूरी मिली है। नेक्स्ट न्यूज़ भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जो खादी और खादी विकास sorry Khadi village industries commission है, के वी आई सी जो है, उसने एक नई योजना शुरू की है राजस्थान में जिसका नाम है बोल्ड। बोल्ड का मतलब क्या है, बोल्ड का फुल फॉर्म देखते हैं। तो बोल्ड का फुल फॉर्म है bamboo oasis on lands and drought, यानी कि सूखे क्षेत्र के अंदर बांस मरु उद्यान बनाना। यानी कि क्या करेंगे, बैम्बू उगाएंगे ताकि जो मरुस्थलीकरण है उसको रोका जा सके, ठीक है। तो ये राज्य सरकार नहीं करेगी, क्वेश्चन पूछ लेगा राज्य सरकार के द्वारा या फिर इन्वायरमेंट मिनिस्ट्री के द्वारा, केंद्र सरकार के द्वारा नहीं, ये किसके द्वारा बनाया गया है, चलाया जाएगा खादी और विलेज इंडस्ट्री कमीशन के द्वारा, ठीक है। तो ये जो बोल्ड परियोजना है किसके द्वारा है, खादी और विलेज इंडस्ट्री कमीशन के द्वारा। इसको भी जुलाई के अंदर ये लोग स्टार्ट करेंगे। और इससे इसका उद्देश्य यही है कि मरुस्थलीकरण को कम करो, डेजर्ट कम हो राजस्थान में, डेजर्ट का मार्च ना बढ़े ज़्यादा, और जो जनजाति है उनकी आय भी हो सके, क्योंकि आप जानते हैं कि बैम्बू जो है उसको उसका आर्थिक महत्व भी ज़्यादा है, ठीक है। तो और हाँ, इसके अलावा और इसमें क्या क्या चीज़ें हैं, इसको शुरू कहाँ से किया है वो हम देख लेते हैं। तो देखिए इसको शुरू किया है इन्होंने उदयपुर का जो आदिवासी गाँव है मंडवा, वहाँ से इसको लॉन्च किया गया है, ठीक है। और आज़ादी का जो पिचहत्तरवां अमृत महोत्सव है उसमें खादी बांस महोत्सव के रूप में जो है इसको भी शुरू किया गया था। अब देखिए ये अपने तरीके का एक अनोखा और पहला वैज्ञानिक अभ्यास है जो मरुस्थलीकरण को कम भी करेगा और जो जनजातीय लोग हैं उनकी आजीविका जो है, लाइवलीहुड जो है उसको भी बढ़ाएगा, ठीक है। और इसमें जो है इसके लिए विशेष रूप से असम से लाए गए बांस की विशेष जो प्रजातियां हैं, जैसे इसका नाम है बम्बूसा टुल्डा और बम्बूसा पॉलीमॉर्फा, इनको जो है यूज़ किया जाएगा। इनके पाँच हज़ार पौधे जो हैं वो लगाए जाएंगे। अब कितने पौधे लगाए जाएंगे, कहाँ से क्या लाया जाएगा, नहीं भी याद रहे तो ये तो पता होना चाहिए कि बोल्ड स्कीम जो है किसकी है, जो ये खादी विलेज इंडस्ट्री कमीशन की है। तो इतना याद रह जाए बहुत है। इसके बाद में पता है ये जो के वी आई सी है ये गुजरात के अंदर और जो लद्दाख क्षेत्र है वहाँ पर भी इस योजना को दोहराएगा, ठीक है। फिर नेक्स्ट है ट्रांसजेंडर उत्थान कोष। तो देखिए जो हमारी राज्य सरकार है उसने जो ट्रांसजेंडर्स हैं उनके उत्थान के लिए, उनके वेलफेयर के लिए एक अलग से कोष बनाने की जो घोषणा जो है वो बजट के अंदर की थी और इसके तहत उन्होंने दस हज़ार करोड़ रुपए का अलॉटमेंट भी किया था। और इसमें जो है इनके लिए ट्रांसजेंडर जो है उनके लिए सुरक्षा प्रकोष्ठ यानी कि जो स्पेशल सेल्स होते हैं वो बनाए जाएंगे ताकि जो है इनके सुरक्षात्मक जो है या इनके वेलफेयर के लिए जो है कोई भी कार्य जो है इस फंड के पैसे से किया जा सके। तो ये इसके बारे में न्यूज़ थी। फिर कुछ शॉर्ट न्यूज़ है वो देख लेते हैं। पहली है एम एल कुमावत समिति। तो ये जो समिति है तो सभी को पता है, न्यूज़ में बहुत चली है कि जो आरपीएससी है उसमें क्या क्या सुधार किए जाने चाहिए, भर्तियाँ इतनी लेट होती है, घपले होते हैं जो होता है उसके लिए क्या किया जाना चाहिए, तो वो ये समिति सिफारिश इसके अंदर करेगी।
और इसमें जो है कैलेंडर समय पर दिया जाए और ये जो बड़ी बड़ी बातें हैं वो सब आप पढ़ लेना, जो आपके दिमाग में आती है वही इसमें इसने भी लिख करके दी है, इन्होंने भी लिख करके दी है। फिर नेक्स्ट है उष्ट्र उष्ट्र कल्याण शिविर। उष्ट्र मतलब होता है ऊँट। तो इसका मतलब है कि प्रदेश के पशुपालन जो विभाग है उसने राज्य के ऊँट बाहुल्य जो क्षेत्र है वहाँ पर उष्ट्र कल्याण शिविरों का शुभारंभ किया है। और इसमें राज्य के पशु चिकित्सा संस्थान और उष्ट्र बाहुल्य गाँवों में इस प्रकार के 333 उष्ट्र कल्याण शिविर जो है उनको लगाया जाएगा। और इन शिविरों में ऊँटों में पाए जाने वाले एक जो है रोग है जिसका नाम है तिबरसा रोग, जिसको सर्रा रोग भी कहते हैं, उसकी जांच कर जो आवश्यक उपाय हैं वो किए जाएंगे। तो इसको याद कर लीजिएगा, इसको अंडरलाइन कर लीजिएगा, हो सकता है पूछ ले कि ये रोग जो है निम्न में से किस जानवर में पाया जाता है। जैसे फुट एंड माउथ डिजीज़ होती है तो वो खुर वाले जानवरों में होती है। तो इस प्रकार से इसको भी पूछा जा सकता है कि तिबरसा जो सर्रा रोग है वो किस जानवर में होता है। फिर है ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट। ग्रीनफील्ड का मतलब क्या होता है कि जिसको आप स्क्रैच से शुरू करते हैं, नया बनाते हैं। ब्राउन फील्ड का मतलब क्या होता है, जो पुराना बना हुआ है और उसके ऊपर ही आप थोड़ा बहुत उसके अंदर चेंजेस करके उसके इंफ्रास्ट्रक्चर को नया बनाते हैं। तो मुख्यमंत्री जी ने जो है कोटा में ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट को मंजूरी दी है और इसके अंदर जो है 1250 एकड़ की निःशुल्क आवंटित भूमि जो है वो भी की है। और ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट से प्रदेश में एयर कनेक्टिविटी का विस्तार होगा। एजुकेशन हब के रूप में जो कोटा शहर विस्तृत हुआ है उसके आसपास के क्षेत्रों में विकास को भी जो है वो गति मिलेगी। फिर है मुखबिर प्रोत्साहन योजना। तो मुखबिर तो हम जानते ही हैं, मुखबिर किसको कहते हैं। तो अब देखिए, मुख्यमंत्री जी ने कर चोरी की सूचना देने वाले जो लोग हैं उनको प्रोत्साहन देने के लिए राज्य राजस्व आसूचना निदेशालय में संचालित मुखबिर प्रोत्साहन योजना को राजस्व अर्जन से संबंधित राज्य सरकार के सभी विभागों से सभी विभागों में लागू करने की जो है वो मंजूरी दी है। इस योजना के तहत मुखबिर को देय अंतरिम प्रोत्साहन राशि की सीमा जो है अधिकतम एक लाख नकद होगी और अंतरिम प्रोत्साहन जो राशि होगी वो पच्चीस लाख तक हो सकती है। ठीक है, फिर है और जो P C P N D T की मुखबिर योजना यानी कि जो इलीगल तरीके से जो सोनोग्राफी वगैरह कराते हैं तो उसके तहत जो जो भी व्यक्ति उसकी सूचना देता है उसको भी जो है रिवॉर्ड दिया जाता है। उसमें प्रोत्साहन राशि ढाई लाख रुपए से बढ़ाकर तीन लाख रुपए जो है वो कर दी गई है। फिर है बरकतुल्ला खान क्रिकेट स्टेडियम। तो जोधपुर के बरकतुल्ला खान क्रिकेट स्टेडियम के जीर्णोद्धार के अंदर जो है दस करोड़ रुपए जो है उसका बजट का अनुमोदन किया गया है। अब क्या ये तो इतनी इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं, इसको छोड़ सकते हैं हम। फिर है एक पुस्तक है जिसका विमोचन किया गया है जिसका नाम है ब्रज शतदल। तो ये कला साहित्य और संस्कृति मंत्री डॉक्टर बी डी कल्ला ने जो है ब्रज भाषा अकादमी की त्रैमासिक एक पत्रिका है जिसका नाम है ब्रज शतदल, इसके महात्मा गांधी विशेषांक का जो है वो विमोचन किया है। तो थोड़ा सा ये पता होना चाहिए कि ये आखिरकार जो है ब्रज शतदल क्या है। तो ये एक त्रैमासिक जो है वो पत्रिका है, तीन महीनों में जो एक बार आती है उसको त्रैमासिक कहते हैं, तो वो पत्रिका है। फिर है नेक्स्ट जो है नेक्स्ट एक विधायक के बारे में योजना है जिनका नाम है पारसा राम मेघवाल, जो जालोर सिरोही से पूर्व सांसद रहे थे, सांसद रहे थे सॉरी सांसद रहे थे और इनका जो है हाल ही में निधन हो गया है। तो हो सकता है इनके ऊपर भी कोई क्वेश्चन आ ही जाए। फिर है रात किसान जैविक, ये क्या है? रात नहीं है, ये रात नहीं है, ये है राज, ये राज है, ठीक है। राज किसान जैविक क्या है? तो ये एक मोबाइल ऐप है। तो इसको, इसमें किसको जोड़ा जाएगा? तो किसान और उपभोक्ता को ऑनलाइन मंच उपलब्ध करवाने के लिए राज्य सरकार के प्रयासों से राज किसान जैविक मोबाइल ऐप जो है, यानी कि स्टेट गवर्नमेंट ने एक ऐप बनाया है जिसमें कि किसान और जो उपभोक्ता हैं उनको साथ में जोड़ा जाएगा। इस ऐप पर पंजीकरण कराकर जो उत्पादक है और जो व्यापारी उपभोक्ता है वो आपस में बातचीत कर सकेंगे, उपज की बिक्री और खरीद की बातें कर सकेंगे, ठीक है। और इसमें जो है इस ऐप की सहायता से उन किसानों को अपनी उपज बेचने के लिए खरीदार ढूंढने में आसानी आने वाली कठिनाई से निजात मिलेगी जो जैविक अनाज, जैविक सब्जी, जैविक मसाले, जैविक फलों का उत्पादन कर रहे हैं, तो उनके लिए विशेष इसमें फ़ायदा होगा। तो राज किसान जैविक, जैविक के नाम से आपको पता चलेगा कि जो जैविक फसलें उगाते हैं, क्योंकि उनका जैविक फसल का प्रोडक्शन कम होता है, तो उसमें जो है आप मीडिएटर को अगर आप पैसा दे देंगे, जो आड़ती वगैरह जो है अगर वो पैसा बीच में खा जाएंगे तो फिर किसान के पास कम बचेगा। तो उसके लिए एक अलग से ऐप बना दिया गया है जो कि जो है डायरेक्टली विदाउट एनी उसके जो है डायरेक्ट जो है प्रोड्यूसर को कंज्यूमर से जोड़ेगा। फिर है डबल स्टैक ट्रेन, ये क्या है?